Hey guys, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं human geography के बारे में, इट्स नेचर एंड स्कोप, जो class 12th के chapter1 में है हमारे पास। और ये उसका एक Part-1 है जिसमें आज हम बात करेंगे वो कुछ definitions की, क्योंकि definitions वो हैं जो बहुत स्कोरिंग होती है। अगर आप किसी भी क्वेश्चन में definitions मेंशन कर रहे हो तो वो बहुत हेल्पफुल होंगे आपको बेटर स्कोर करने में। और उसके बाद हम बात करेंगे human geography की sub-fields के बारे में और कुछ एक history भी हम डिस्कस करेंगे कि human geography जो है उसकी history क्या थी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं इसी के साथ। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करना, और अगर आपने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो सबसे पहले बात करते हैं ब्रांचेस ऑफ Geography की। तो Geography जो है वो सिस्टमेटिकली और रीजनली भी डिवाइडेड है। एक हमारे पास है systematic geography और एक है हमारे पास regional geography. इसके अलावा हमारे पास दो जो क्लासिफिकेशन है, ब्रॉड ब्रांचेज हैं, वो है फिजिकल और human geography. तो जो हमारी human geography है, it comes under the systematic geography. System क्या होता है, अगर आपकी जो पूरी बॉडी है वो एक सिस्टम की तरह काम करती है, जो हर बॉडी पार्ट होगा वो अपना एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा उस पूरे सिस्टम में। वैसे ही human geography जो है वो ऑल ओवर Geography में, चाहे उसमें फिजिकल हो चाहे ह्यूमन हो, ऑल ओवर उसका क्या कंट्रीब्यूशन है ये हम पढ़ते हैं human geography में। अब जैसे अगर हम इस पिक्चर की बात करें तो ये एक सिंपल डेजर्ट की पिक्चर है। तो इसमें क्या शो हो रहा है कि ये एक फिजिकल फीचर है Geography में कि ये जो एरिया है इट शोज़ कि एक डेजर्टिक एरिया है जहाँ पर जो फूड है वो भी बहुत कम है क्योंकि यहाँ पर वाटर अवेलेबिलिटी बहुत कम है। वैसे ही अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ हमें ह्यूमंस दिख रहे हैं। तो इसमें क्या होगा, हम फिजिकल और ह्यूमन के जो रिलेशनशिप है इनमें वो हम स्टडी करते हैं हमारे Geography में। तो ह्यूमंस पे क्या इम्पैक्ट होता है किसी भी फिजिकल फीचर्स का, वो हम पढ़ते हैं human geography में कि जो ह्यूमंस हैं उनके lifestyle में क्या चेंजेस आएंगे according to that physical feature. अगर डेजर्टिक एरिया में कोई भी लोग रहते हैं तो आपने बहुत सुना होगा कि इंडिया में जैसे राजस्थान और गुजरात एक में काफ़ी एरिया में एरिया जो रन ऑफ कच्छ है वो एक बहुत बड़ा डेजर्ट है, तो वहाँ पर लोगों को बहुत ट्रैवल करके जाना पड़ता है to get their drinking water. Around 5 to 10 kilometre जो वहाँ के लेडीज़ हैं उनको डेली ट्रैवल करना पड़ता है वो पानी को लाने के लिए। तो ऐसे ही जो एक फिजिकल फीचर है हमारे पास डेजर्ट, वो इम्पैक्ट कर रहा है वहाँ के लोगों की lifestyle को। तो Geography की ब्रांचेस हुई systematic and regional उसके अंडर systematic के अंडर हमारा आता है human geography. तो अब सीबीएसई में क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं? सीबीएसई में कभी भी जो हमारा है डायरेक्ट क्वेश्चंस वो नहीं पूछते। आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि ratzel ने क्या डेफिनेशन दी, वो उसी की डेफिनेशन देकर आपको कंफ्यूज करेंगे कि आपको ये याद रखना पड़े कि डेफिनेशन क्या थी। और ये डेफिनेशन अगर पूछ ली जाए तो आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि डेफिनेशन दी किसने है। हमारे पास एक क्वेश्चन है कि human geography is the synthetic study of relationship between human societies and earth surface. अब इन्होंने क्वेश्चन को घुमा दिया, आपसे ये नहीं पूछा कि ratzel की, उन्होंने ये नहीं पूछा कि ratzel की थ्योरी बताओ, उन्होंने क्या डेफिनेशन दी ये बताओ। उन्होंने डायरेक्ट आपको उसकी डेफिनेशन ही दे दी और पूछा who gave this definition of human geography. तो अगर आप definitions को नेग्लेक्ट कर रहे हो तो उसको प्लीज़ नेग्लेक्ट मत करो, क्योंकि definitions एक ऐसा पार्ट है geography में या किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपने अपने आंसर्स में definitions डाल दी और उसके साथ उसके जो ऑथर है उसका नाम डाल दिया तो you will score 1 और 2 marks at that point only. आप उसी टाइम पे सिर्फ 1 या 2 नंबर जो है वो ईजिली ले सकते हैं और कोई भी टीचर वहाँ पर आपके वो नंबर नहीं काट सकता। तो इसी के साथ एक या दो हमारी जो इम्पोर्टेंट definitions हैं और कौन से हमारे जो इम्पोर्टेंट ज्योग्राफर्स हैं जिन बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है geography में, उनकी definitions हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे definition by Friedrich Ratzel, who is known as the father of modern geography. तो ratzel का नाम बस याद रखना है और उसकी डेफिनेशन में बहुत ईजी है याद रखना, एक उसका वर्क याद रख लो। जो ratzel था उसने एंथ्रोपोजियोग्राफी जो थी वो एक उसकी बुक थी जिसमें उसने एंथ्रो क्या होता है, एंथ्रो होता है एनीथिंग रिलेटेड टू ह्यूमंस, और geography हो गया हमारे पास स्टडी ऑफ फिजिकल या स्टडी ऑफ अर्थ। तो physical geography हो गई इसमें यहाँ पर, और एंथ्रो में हमारे पास आ जाएगा human geography. तो अब इनको अगर हम प्लस करें तो ये पता लगता है कि जो फिजिकल फीचर्स हैं उनका human geography में क्या कंट्रीब्यूशन है और कैसे ह्यूमंस की लाइफ को इम्पैक्ट करते हैं। तो उन्होंने डेफिनेशन भी यही दी कि main, his main focus was on the effects of physical features, different physical features जिसमें हमारे पास आ जाएंगे mountains, hills, deserts, plateaus and plains. अब अगर हम बात करें कि माउंटेन पे जो लोग रहते हैं या जो हिली एरियाज में लोग रहते हैं उनका प्लेन वाले एरियाज की तरह lifestyle होगा, तो हम गलत हैं, क्योंकि इन लोगों का जो lifestyle है वो इनके फिजिकल फीचर्स पे ही डिपेंड करता है। उनका लाइवलीहुड जो है उनका जो फूड है, फूड कंजप्शन भी बिल्कुल डिफरेंट है according to their physical features. तो वैसे ही location on the lifestyle of people. तो जो ratzel थे उन्होंने इसी बारे में बात की कि जो डिफरेंट फिजिकल फीचर्स हैं या जो लोकेशन है, डिफरेंट लोकेशंस हैं वर्ल्ड में, वो कैसे lifestyle को इम्पैक्ट करती हैं पीपल के। अगर हम इस पिक्चर की बात करें तो यहाँ पर टेरेस गार्डनिंग हो रही है। टेरेस गार्डनिंग यूजुअली हिली या माउंटेनियस रीजन्स पे होती है। अगर हम प्लेन्स में टेरेस बना दें और वहाँ पर अगर हम कल्टीवेशन करें तो वो पॉसिबल नहीं होगा। तो वैसे ही प्लेन्स में जो है हमारे जो क्रॉप्स ग्रो करते हैं वो यूजुअली हम टेरेस एरिया में या टेरेस गार्डनिंग में ग्रो नहीं कर सकते। तो इसी के साथ जो नेक्स्ट हमारी डेफिनेशन है वो दी है मिस एलन semple ने। ये जो थी डिसाइपल थी ऑफ ratzel. अब ratzel की डिसाइपल क्या थी, उनकी एक फॉलोअर थी। वो उन्होंने जो भी geography से रिलेटेड जो अपने कंसेप्ट्स दिए उनसे बहुत इम्प्रेस हो गई और ये उनकी एक डिसाइपल बन गई। इन्होंने भी उसके जो वर्क था उसको बहुत फॉलो किया। तो उन्होंने क्या स्टेटमेंट दी कि man is the product of nature, कि इंसान आज जो भी है वो सब नेचर की वजह से है। इन्होंने दो टर्म्स का बहुत अच्छे से यूज किया, that is unresting man and unstable earth. इसका क्या मीनिंग है कि जो मैन है वो अनरेस्टिंग है, वो रेस्ट नहीं कर रहा है, वो कंटिन्यू मूव कर रहा है। जैसे हम बोलते हैं कि माइग्रेट हो रहे हैं या हम कहीं पर भी ट्रैवल कर रहे हैं, हम जैसे ग्लोबलाइजेशन है, हम कहीं भी पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर सकते हैं। तो इट मीन्स कि मैन जो है वो रेस्ट नहीं कर रहा है, it's unresting man and unstable earth. Earth के भी जो सारे फिनोमिनाज हैं वो स्टेबल नहीं है, रोज रोटेशन होती है, पर ईयर revolution होता है। हमारे पास बहुत ऐसे फिजिकल फीचर्स हैं, जैसे कि अगर हम वोल्केनोस की बात करें तो वो टाइमली इरप्ट होते रहते हैं, अर्थक्वेक्स आते हैं। तो अर्थ जो है वो स्टेबल नहीं है। वैसे ही मैन भी जो है वो रेस्ट नहीं कर रहा, it is continue moving from one place to another. Semple जो थी उन्होंने चेंजिंग रिलेशनशिप देखा between the unresting man and on the other hand unstable earth. तो इनके बीच में जब उन्होंने रिलेशनशिप देखा तो उन्होंने देखा कि man has change the physical features to a great extent. अगर हम इस पिक्चर की बात करें तो यहाँ पर एक छोटा सा हिली एरिया है जहाँ पर ये रोड कंस्ट्रक्शन हुई है। इट मीन जो अनरेस्टिंग मैन है उसने ट्रैवल करने के लिए यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन कर दी, तो उसमें क्या हुआ, जो फिजिकल फीचर था उसको उसने एक हद तक अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर दिया अकॉर्डिंग टू देयर कन्वीनियंस। तो next we have field and sub-fields. तो human geography कौन कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं दूसरे सब्जेक्ट्स की जिनके साथ वो डील करता है और कौन सी उनकी सब Fields हैं। जैसे सोशल Geography की अगर हम बात करें तो इसमें हम बिहेवियरल Geography जो है उसका भी स्टडी करते हैं। जैसे बिहेवियरल में क्या हो जाएगा कि हमारी क्या साइकोलॉजी है, किस रीजन में रहने वाले लोग क्या सोचते हैं, उनकी कैसी साइकोलॉजी है। अगर माउंटेन पे लोग रहते हैं तो उनकी साइकोलॉजी अलग है, प्लेन्स वाले लोगों की साइकोलॉजी अलग है। अगर हम प्लेट्यूज की बात करें या किसी भी आइलैंड के लोगों की बात करें तो सबका जो बिहेवियर होता है फिजिकल फीचर्स के अकॉर्डिंग ही चेंज हो जाता है। तो वैसे ही अगर हम दूसरे सोशल Geography के अंडर बात करें तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा कल्चरल Geography. ये सारी इंपॉर्टेंट सब Fields हैं जो हमें याद रखनी है, या अगर कल को क्वेश्चन आता है कि कौन से ऐसे सब Fields हैं या Fields हैं जिनके साथ जो हमारा human geography है उसका social science में इंटरेक्शन है, तो ये सारी Fields को हम मेंशन करके बहुत अच्छे से एक आंसर जो है उसको फ्रेम कर सकते हैं। जैसे कल्चरल Geography है, उसके बाद हमारे पास है जेंडर Geography, इसमें आ जाएगी हमारे पास हिस्टोरिकल, जैसे कि मैंने बताया कि हड़प्पा सिविलाइजेशन वो सोशल थी, सोसाइटीज़ में रहते, तो history में कैसे Geography जो है सोशल Geography उसका क्या इम्पैक्ट था। और उसके बाद हमारी आ जाएगी मेडिकल Geography. है हमारे पास अर्बन Geography, जिसके बीच में हम अर्बन एरियाज को स्टडी करते हैं। And in the era of globalisation, जहाँ पर बहुत बड़े-बड़े अर्बन एरियाज हैं, मेगा सिटीज़ हैं, मेगालोपोलिस हैं, वैसे ही जो अर्बन प्लानिंग है वो अर्बन Geography के अंडर आती है, planning and developmental studies. Political geography में हमारे पास आ जाएगा इलेक्टोरल Geography, कि कैसे इलेक्शन जो है वो डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंटली हेल्ड होते हैं। और उसके बाद हमारे पास आ जाएगा मिलिट्री Geography. पॉलिटिकल Geography खुद में ही एक बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है अगर इसको पढ़ना हो, क्योंकि इसके बीच में बहुत सारे ऐसे ज्योग्राफर्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट Geography में जो हमारे ज्योग्राफर्स हैं उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है डिफरेंट एरियाज़ में कि कौन सा है, कौन सा ऐसा रीजन है वर्ल्ड में जो पूरे वर्ल्ड पर जो रूल करता है, वो सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं पॉलिटिकल Geography में। जितने भी पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट्स होते हैं बाउंड्रीज़ के लिए, अगर हम इंडिया और पाकिस्तान के बारे में बोलें तो सब इसको, इंडिया और पाकिस्तान जो है उसको सब जानते हैं कश्मीर के कन्फ्लिक्ट के लिए। तो कश्मीर पर अगर कन्फ्लिक्ट चल रहा है, पीओके पे कन्फ्लिक्ट चल रहा है या सी हो गया, तो ये जो सारे हमारे कन्फ्लिक्ट्स आते हैं जो बॉर्डर्स पर होते हैं और बाउंड्रीज के लिए लड़ाइयाँ होती हैं, वो सारी आ जाती हैं हमारी पॉलिटिकल Geography के अंडर। वैसे ही अगर हम पॉपुलेशन Geography का बात करें तो ह्यूमंस जहाँ पर है वहाँ पॉपुलेशन तो होगी ही होगी। तो अभी हमारे पास है 8 billion population in the world, और अभी इसकी जो डबलिंग रेट है वो बहुत जल्दी डबल होने वाली है। तो वैसे ही पॉपुलेशन Geography में हम बात करते हैं डेमोग्राफी की।
डेमोग्राफी के अंदर हम पढ़ते हैं सेक्स रेशियो हो गया कि कितने मेल्स पर कितनी फीमेल्स हैं, हमारी डेंसिटी हो गई, पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन हो गई कि वर्ल्ड में जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस हिसाब से है, तो ये सारा हमारे आ जाता है पॉपुलेशन Geography के अंडर। नेक्स्ट हमारे पास है सेटलमेंट Geography, तो इसमें हम पढ़ते हैं सेटलमेंट पैटर्न्स कि जो ह्यूमंस हैं वो डिफरेंट फिजिकल फीचर्स के अकॉर्डिंग, अगर माउंटेन रीजन है तो वहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ऐसे माउंटेन टॉप है तो यहाँ वैलीज में दे विल सर्वाइव। तो वैसे ही जो इनके हाउस होल्ड्स हैं, जो इनकी सेटलमेंट्स हैं वो कैसी होंगी। प्लेन एरियाज में अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर बहुत कॉम्पैक्ट जो है वो हमारी सेटलमेंट्स होती हैं कि बहुत तरीके से जो है यहाँ पर सेटलमेंट्स हमें जो घर हैं वो किसी मार्केट के अराउंड जो है वो मिलते हैं। वैसे ही लास्ट हमारे पास है इकोनॉमिक Geography, तो इसके अंदर हम बहुत सब चीज़ें पढ़ते हैं जैसे कि रिसोर्सेज हो गया, Geography ऑफ रिसोर्सेज की रिसोर्सेज की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसे है, एग्रीकल्चर हो गया कि एग्रीकल्चरल Fields कहाँ पे किस टाइप का एग्रीकल्चर जो है वो प्रैक्टिस होता है, जैसे मेडिटेरेनियन रीजन्स अलग होते हैं या प्लेन एरियाज में नदर्न प्लेन्स की बात करें तो यहाँ कौन कौन से ऐसे एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हैं जो होती हैं। इंडस्ट्रीज़ की बात करें कि इंडस्ट्रियल जो लोकेशंस होती हैं कि कहाँ पर जो इंडस्ट्री है उसे लोकेट करना चाहिए, कहाँ पर हमारे पास रिसोर्सेज होंगे, कहाँ हमारे पास कैपिटल होगी दैट इज़ फाइनेंस, उसके बाद हमारे पास हो जाएगा कि कहाँ से हमें इजीली लेबर मिल जाएगी। तो हम इंडस्ट्री को वहाँ सेट करेंगे जहाँ पर इजीली हम ये तीनों चीज़ें पा सकें। वैसे ही हमारे पास इसके बीच में आ जाएगा मार्केटिंग कि जो हमने इंडस्ट्री लोकेट करी है उसके सबसे पास में मार्केट कहाँ होगी। और उसके बाद हमारे पास इकोनॉमिक में आ जाएगा टूरिज्म कि कौन-कौन से ऐसे रीजन्स हैं जिन्हें हमें टूरिस्ट प्लेसेस की तरह जो है वो डेवलप करना चाहिए। और उसके बाद हमारे पास आ जाएगा इंटरनेशनल ट्रेड, जिसमें हम दूसरे जो कंट्रीज़ हैं उनके साथ कैसे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करेंगे। अगर हम बात करें जापान की तो Japan is the most developed country among the most developed countries in the world. और इंडिया की बात करें तो इंडिया जो है वो एक डेवलपिंग स्टेज में है, ये अभी भी डेवलपिंग स्टेज में है। लेकिन जापान की क्या फीचर्स हैं कि इसके पास जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत ज़्यादा है। टेक्नोलॉजी की बात करें तो जापान में बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, बट इंडिया क्या है, लेबर प्रोवाइड कर सकती है एंड रिसोर्सेज। Geography की history की बात करें तो उसमें हमारे पास है Thrust of human geography में कि before the age of discovery there was a little interaction between the different societies. तो ये क्या चीज़ है कि जो हमारे पास एज ऑफ डिस्कवरी है उससे पहले जो ह्यूमन इंटरेक्शन था दूसरे कंट्रीज़ में, दू-, दू-, दूसरे रीजन्स में, वो बहुत ही कम था। और एज ऑफ डिस्कवरी में लेट फिफ्टींथ सेंचुरी में क्या हुआ कि जो इन्फॉर्मेशन थी दूसरे सोसाइटीज़ की वो अवेलेबल हो गई और exploration जो थी, हमारे जो एक्सप्लोरर्स थे उन्होंने दूसरी कंट्री और दूसरे रीजन्स को जो है वो एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया। अगर हम एग्जांपल लें तो during the period of colonisation जो एशियन और अफ्रीकन रीजन्स थे वो यूरोपियंस के थ्रू पाए गए, एक्सप्लोर किए गए। एशिया और अफ्रीका तो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था, वहाँ लोग भी रहते थे, बट उनको एक्सप्लोर किन्होंने किया, यूरोपियंस ने आके उन्हें ढूंढा कि अच्छा यहाँ पर भी दूसरे जो हैं हमारे पास कॉन्टिनेंट्स हैं, यहाँ पर भी लोग जो हैं वो रहते हैं। जैसे हम अर्थ पर रहते हैं और एलियंस की ढूंढते हैं, एलियंस को ढूँढने निकलते हैं स्पेस में, वैसे ही जो यूरोपियंस थे उन्होंने अर्थ पर रहते हुए दूसरे कॉन्टिनेंट्स को जो है एक्सप्लोर करना शुरू किया। इसी के साथ क्या हुआ, बहुत सारी ऐसी Approaches लगाई जिससे history बन पाई human geography की। बहुत सारे डिफरेंट पीरियड्स में इन्होंने बहुत सारा एक्सप्लोर किया। जैसे कॉलोनियल पीरियड जो था हमारा वो exploration और डिस्क्रिप्शन के लिए जाना जाता है, जिसमें इंपीरियल एंड ट्रेड इंटरेस्ट आया। यूरोपियन जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए तो वो ट्रेड के लिए आए थे, तो वैसे ही जो ट्रेड इंटरेस्ट था उसने एक्सप्लोर कराया पूरे वर्ल्ड को। तो सेकेंड हमारे पास कॉलोनियल पीरियड में क्या आएगा, regional एनालिसिस, कि जो यूरोपियंस थे, ब्रिटिशर्स थे, उन्होंने क्या किया, पूरे वर्ल्ड में एनालिसिस करा कि कौन-कौन से रीजन्स ऐसे हैं जो उनको रिसोर्सेज दिलाकर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिला सकते हैं। तो उन्होंने सभी एरियाज़ के जो हैं रीजन्स के हैं उसका आइडिया लगाने लगे और जो पूरा वर्ल्ड है उसको एक होल में लिया कि जो एक रीजन है ये पूरा वर्ल्ड ही एक regional बेसिस पे डिवाइड किया और उसके बाद वहाँ का यूज़ उठाना कर दिया। और उसके बाद आया हमारा इंटर वॉर पीरियड, जिस टाइम पे बहुत ज़्यादा वॉर्स चल रहे थे तब मैपिंग बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगी, क्योंकि हम जब पॉलिटिकल बाउंड्रीज़ की बात करते हैं, वॉर्स की बात करते हैं, तो उसमें Maps बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो वैसे ही arealdifferentiation जो है उसमें स्टैटिकल टूल्स का जो है वो यूज़ करने लगे और हर एक रीजन की अपनी एक यूनिकनेस को देखने लगे कि किस रीजन में क्या यूनिक है। जैसे जापान में अगर हम बात करें तो it is known for its technology, तो वैसे ही वहाँ की एक यूनिकनेस है कि जो जापान है वो वहाँ की टेक्नोलॉजी के लिए जाना जाता है। फिर लेट नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में क्या हुआ, spatial organization शुरू हो गई जिसे quantitative revolution भी कहा जाता है। इसमें क्या हुआ, उन्होंने बहुत सोफिस्टिकेटेड जो स्टैटिस्टिकल टूल्स थे उनका यूज़ किया और फिजिक्स के लॉ लगाने शुरू किए। उसके बाद ये जो रेवोल्यूशन था उसका मेन ऑब्जेक्टिव ये था to identify mappable pattern for the different human activities की जितने भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ डिफरेंटली हो रहे थे उनको एक मैपिंग पैटर्न बनाया जाए और उनको Maps पे प्लॉट किया जाए। वैसे ही नाइनटीन सेवेंटीज़ में क्या हुआ, थ्री जो हमारे इंपॉर्टेंट स्कूल्स थे वो इंट्रोड्यूस किए गए, जिनमें से फर्स्ट हमारे पास था ह्यूमनिस्टिक स्कूल, रेडिकल स्कूल और बिहेवियरल स्कूल, जिसके बीच में इन्होंने एक ऐसा रेवोल्यूशन स्टार्ट किया कि पोस्ट मॉडर्निज्म तक आते आते जितने भी हमारे यूनिवर्सल लॉज थे उनको हमने क्वेश्चन करना शुरू कर दिया कि क्या ये सच में एप्लीकेबल हैं, to identify the applicability of universal theories to explain the human condition were questioned. कि अगर हम बात करें लॉ ऑफ ग्रेविटी, कि ग्रेविटी जो है वो एग्जिस्ट करती है। अगर इसको कोई क्वेश्चन करे कि ग्रेविटी कैसे एग्जिस्ट करती है, हमारे वर्ल्ड में एक ऐसा हिली एरिया है जहाँ पर ग्रेविटी काम नहीं करती, स्लोप पर भी गाड़ी जो है वो अपसाइड जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो हमारे यूनिवर्सल लॉज होते हैं ये क्वेश्चन अप होते हैं कि क्या सच में ग्रेविटी हर जगह पर एग्जिस्ट करती है वर्ल्ड में। पोस्ट मॉडर्निज्म एरा में क्या हुआ कि जितने भी हमारे पास सारे यूनिवर्सल लॉज थे हमने उनको क्वेश्चन करना शुरू कर दिया। अभी क्या होता है, हमें एक क्लास में चीज़ पढ़ाई जाती है, हम उसको कभी क्वेश्चन नहीं करते कि अच्छा मैम पढ़ा रहे हैं सही पढ़ा रहे होंगे। बट यहाँ पर क्या हुआ, जो भी ज्योग्राफर्स ने आज तक जितनी थ्योरीज दी थी, जितने कंसेप्ट दिए थे, पोस्ट मॉडर्निज्म में जो न्यू ज्योग्राफर्स आए उन्होंने सारे यूनिवर्सल थ्योरी जो एक्सेप्टेड थी उनको क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया, उनमें से फ्लॉज निकालने जो हैं वो शुरू कर दिए। क्या हुआ, जो human geography है उसकी डेवलपमेंट जो है वो और भी स्पीड से होने लगी। के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आपने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें।